हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू SFT इंडिया, सुर्यान सी फिनास्टेडिंग एकडेमी में आप लोगो स्वागत है, दोस्ट हम लोग यहाँ पे निफ्टी और बैंक निफ्टी का अनालिसिस करते हैं, काल का मार्केट यानि 9 ते ओक्टोबर, फ्राइडे के लिए काल उइकली का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, तो फ्रेंड्स, काल कौन सा टेक्निकल उर्जन के साथ निफ्टी बैंक निफ्टी ट्रेड करेगा, उसके ओपर हम लोगो ब्रीफली आनालिसिस करेंगे, और हम लोगा प्रिवियस डे, एक्सपारी ट्रेड क्या था, कौन सा लेबल में का दिया था, और आज किसा काम हुआ, उसके ओपर भी हम लोग डिसकसन करेंगे, और मेरा स्टूडेट का प्राफिट स्लोट के ओपर भी डिसकसन करेंगे, आज देखिए, अभी मेरा स्टूडेट प्राफिट स्लोट में जाए, ये देखिए श्रीफ निफ्टी में, क्योंकि हम लोग आज stock के उपर ज्यादा focus नहीं दिया था क्योंकि आज nifty एक top में खड़ा हुआ है market में ज्यादा volatile नहीं था only nifty में था index में but stock के अंदर नहीं था थोड़ा pharma sector काम किया है वकर आप लोग देख सकते हैं हम लोग nifty का आज का expiry का एक call मेरा student ने वाय किया है 11,700 जिसमें 6,400 का profit है और वो 29 अक्टोबर का expiry का 11,700 एगेन भी वही वाय किया था 6,300 का profit था और वो निप्टी 11,900 का 49 expiry का 2,800 एगेन profit हुआ वोल्टाज में 2,000 टोटल निप्टी में उसको 14,000 रुपिया और वोल्टाज एक स्टोग में 2,000 रुपिया का profit हुए टोटल 17,600 का profit हुए इन दो one day not a small amount रुपिया निप्टी में 17,000 रुपिया का profit निकलना फिर भी एक स्पारी दिन के अंदर एक एक लोट के अंदर एक बड़ा मतलब की एक बड़ा बात होता है तो दोस्त अगर आप लोग हमारा साथ जूड़िए हमारा साथ मिलके ट्रेड करिए तो आपको उमीद करता हूँ निप्टी और व्यांग निप्ट का इंडेक्स में जबर्दस्त पैसा होगा चलिए दोस्त काल कॉंसा लेबूल दिया था और किसे काम हुआ ये बंदा ने किसे इतना profit कमाया मैं आप लोग को बताता हूँ देख ये जो पीन पैंट दिया गया है पीन पैंट को अगर पकड़ लिजिए ना दस पैंट बफरिंग रखके तो आपको इतना बड़ा बड़ा मोमेटम मिलेगा चलिए मैं आपको पीन पैंट समझता हूँ यहाँ आप देख सकते फ्रेंड में आप लोग को यह निप्टी का लेवल है यहाँ बताया था यह 11,840 जो भी लेवल में बताया था देखिए जो लेवल का अंदर आपको काम करना है 11,840 में में वो बोला था अगर एक यू कर्व बना कि यहाँ पर देखिए यू कर्व के साथ रेड कलर कैंडल फर्मेशन होता है तो आप सेल में बैटना है मगर एक ग्रीन कलर कैंडल का अंदर 15 मिनिट रूख गया तो अगर आप लोग मेरा ट्रेडिंग सेशन में आते हो मेरा एजूकेशन लेते हो आपको यहाँ पर कैसे ट्रेड करना है समझ में आ जाएगा देखिए कि बहतरीन मूव है एकदम जो टार्गेट दिया था मेरे साथ में यह चीज आपको रेकुलर बेसिस में में समझाऊंगा और ट्रेड भी कराएगा एक पींपइंट पकड़ के देखिए किसा पैशा कमाया है चलिए सेम आज ब्यांग निप्टी में देखिए सेम देखिए दोस्दों लेबल दिया गया था है कांट्रा एंट्र के मिलाया आप लोगों यहां पर देखिए ग्रीन केंडल फर्मेशन लेबल के अंदर गया लेबल के पास जाने के बाद यू करव बनाया फिर एक क्रेड कलर केंडल के अंदर आपको सेल मिल देखिए दोस्ट इससा अगर आप ट्रेड करोगे ना चबर्दस्त मुनाफा कमा आपके कौन बोलता है इंट्राडे में पैसा नहीं होता है अगर आपको लजिक समझना चाहिए स्वही प्रेडिक्शन का अंदाजा चाहिए हो जाएगा तो हो जाएगा ठीक है दोस्त चलिए हम लोग चलते हैं काल का मार्केट यानि फ्राइडे का मार्केट कोई क्लियंड निप्टी और व्यांग निप्टी का कौन सा टेक्निकाल उर्ज्यान के साथ ट्रेड होगा कैसे होगा अनालीस का यह देखते निप्टी में तीन लेबल निकलके आ रहा है एक तो 12,000 एक 11,000 जो 11,900 कर दिजिए 11,900 कर दिजिए और एक लेबल है आपको 11,760 11,765 कर लिजिए यह तिनो लेबल है तिनो लेबल को नोट कर लिजिए दोस्तु काल क्या होगा देखिए ग्लोबल मर्केट काल 500 positivity में वोब उपन होगा अगर इसा कुछ आता है इसा कुछ सिनारियो आता है तो आपका ग्लोबल मर्केट एक तुम positive होता है कोई भी news के ऊपर तो आपका मर्केट ग्यामबब होगा ग्लोबल मार्केट नेगेटिव होता है, एक्जिक स्निप्टी और डाव फ्यूचर्स अगर नेगेटिव होता है तो अपना मार्केट नेगेटिव होता है इसको आपको हर रोज बताना नहीं पड़ेगा, आप लोग समझ जाओगे, मैं हर रोज बात बताता हूँ लेखे तिनों लेवूल है फ्रेंज, कल क्या होगा, बाइंग साइट कहां से मिलेगा, सिंपल है फ्रेंज, मार्केट ग्याप डाउन थोड़ा होगा, एक ग्रीन कलर कैंडल फर्मेशन करेगा, आपको यहां से बाइंग का अपर्चुनेटी मिलेगा, 11,765 के उपर बाय करिये 11,900 आपके लिए पेहला डार्गेट, सेकेंड बाइंग अपर्चुनेटी, अगर मार्केट ज्याधा ग्याप अप होता है, आजकल तो हो रहा है न, होता है, उम्मीद नहीं है इतना ग्याप अप होगा, अगर हो जाता है, आपको 11,900 के उपर 15,200 मार्केट रूपता है, तो 11,900 का तार्गेट है, 11,665 में U-Curve के साथ बाय करिये, 11,900 आर्गेट, मार्केट रूपता है, 11,900 को पर बाय करिये, 12,000 आर्गेट, सिम्पल है, और कुछ नहीं है उस तार्गेर, सेलिंग साइड में, आपको 11,900 पे एक बार U-Curve मिलता है, एक रेड कलर कैंडल फर्मेश 11,765 में एक कॉंट्रा एंट्री लीजिए, उपाई की तार्गेट, एही है कल का फाइनल लेवल, इसके उपर काम करें, क्यूंकि मार्केट देखिए, पूरा टॉप में खड़ा हुआ है, ग्लोबाल मार्केट रैली के साथ जा रहा है, हमारा मार्केट एक तम चार दिन से पांच दिन से रैली पकड़ रहा है, मगर आज जो छोटा साथ निउट्रल कैंडल बनाया है, वो एक कॉंसोलिडेटर रैंज है, क्या होगा मार्केट में, एक रैंज मांट में ट्रेड करने के लिए कोचिस करेगा, तो यह लेवल है, यहां पर जो भी लेवल बताया, आप उसको समझ लिजे, समझ में नहीं आता दो दोबारा दिखिए, ब्यांग नेटी चलिए, ब्यांग नेटी को होई, तीनो लेवल है, ज्यादा लेवल नहीं है, यहां पर 11,580, 23,580, 23,340, 23,034, यह लेवल है, क्या होगा, मार्केट ग्याप डाउन होगा, काली कुछ मेटि मेटिंग है, आप उसको थोड़ा 10 बजे, ब्यांकिंग सेक्टर का मेटिंग है, तो आप उसको थोड़ा कंसस होगे ट्रेड करिए, स्ट्रिस्ट अपलोस काल मेंटेन करिए, ग्रीन कलर कैनल फार्मेशन होगा, तो आपके लिए फ्रेंड्स, 23,034 के उपर से, आपके लिए गया पाप अबर होता है तो, तो आपके लिए सिंपल छोटा सा टार्गेट है, 23,580 टीर है, शेलिंग साइट के लिए आपके लिए शेलिंग साइट मेंटेन करिए, 23,440 के नीचे, ग्रीन कलर कलर कंडल बनाता है, तो आप यहां से सेल करिए, 23,034 आपके लिए रहेगा, तर्गेट यहां से भी कॉंट्राइंट रही जैसा निप्टी है वहां पर भी ऐसा है फ्रेंड्स अगर मेरे चानेल आप लोको पसंद लग रहा है क्योंकि उमीद में कर रहा हो कि पसंद लगेगा क्योंकि लेबल किसे का आप कर रहा है बिंदासली लेबल बहुत सरे कमेड ब इनफर्मेशन प्रफोज ओनली विफोर टेकिंग ट्रेर प्लीस टेक आडवाईचर फिनांसेल आडवाईचर फ्रेंड्स यह संडे जो लाइव वविनार है तो कुछ डेमो जैसे की बेसीक क्लासेस में प्रोवाइड करूंगा यूकर्व क्या है कैसे आपको स्टापलस में करना है यह सब समझने के लिए अगर आप चाहते हो तो और नीचे डिस्क्रिशन बक्स में इसी संडे 1030 में वविना रहे तो आप जूड़ना चाहते हो तो रेजिस्टर करिए जूड़ जाएगे मेरे को विदा दीजिए आपका घर पे रहिए सुरकित रहिए टेक केर दोस्त बाई बाई